हलो फ्रेंट मैंसल शब्र उसेन और वाचिंग फीजियो और टॉक दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंपोर्टेंट लिगामेंट के बारे में जो की है एंटियर क्रूशेट लिगामेंट यह हमारे नी के अंदर मिलता है और इस लिगामेंट के लिए कौन सा टेस्ट हमें इडेंटिफाय करना होगा इस टेस्ट को पता करने के लिए एंटियर क्रूशेट लिगामेंट की इंजरी को पता करने के लिए हमें कौन सा टेस्ट करना होगा यह आज की वीडियो में आपको पुले और अगर आप हमारे पर नहीं है तो सब्सक्राइब कर लिए और नीचे बैल आइकन को भी दबा लिए ताकि आपको आने वाली वीडियो की ओडिफिकेशन मिलते रहें और दोस्तों अगर अभी तक आपने वाले जोइन नहीं किया तो नीचे जोइन पर क्लिक कर लिज दोस्तों हमारे नी जोइन के अंदर एक most important ligament होता है anterior cruciate ligament और इस ligament के tear को पता करने के लिए हम करते हैं anterior drawer test तो anterior drawer test करने के लिए आपको करना क्या होगा patient को supine line लेटाना होगा और patient के knee joint को 90 degree तक flex करना होगा और therapist patient के foot को stabilize करने के लिए patient के foot के ओपर sit करेगा और patient की tibia को joint line को palpate करके वहां से grasp करेगा और therapist को अब क्या करना है patient की tibia को anteriorly pull करना है दोस्तों यह test हम positive तब मानते हैं जब patient की tibia anteriorly 6 mm से ज्यादा glide करे या फिर patient का end feel है वह बहुत ही ज्यादा soft हो और बहुत ही ज्यादा cushy आपको cushion type feel हो रहा हो और 6 mm से ज्यादा patient की tibia glide कर रही हो तो इस test को हम positive मानेंगे और यह मानेंगे कि patient का anterior draw test positive है और साथ ही यह confirm हो जाएगा कि patient को anterior cruciate ligament के अंदर कुछ न कुछ problem है तो दोस्तो आज की वीडियो में हमने बात की anterior draw test जो की हमारे anterior cruciate ligament की injury को पता करने में बहुत ही ज्यादा important role play करता है तो दोस्तो आज की वीडियो में आपको बताया clinical test के बारे में कि anterior draw test आपको किस तरीके से करना होता है और इस test से हमें क्या पता चलता है उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको पसंद आई होगी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like, share and subscribe करना ना भूले Thank you for watching Physio Talk